Hello everybody, welcome to Quant Study. मैं मुजस्सिम अख्तर आपका culture of Jammu and Kashmir इसमें कवर करवा दूंगा। एक ही वीडियो बनेगी इसके ऊपर और सात आठ जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो बनते हैं या हमारे मतलब important examination point of view से, वो भी मैं इसी वीडियो में डिस्कस करूंगा। उसके अलावा हमने इंग्लिश का जो सिलेबस है वो कंप्लीट कर दिया था और GENERAL AWARENESS का भी सिलेबस आपका ऑलमोस्ट कवर्ड है। तो आज हम culture of Jammu and Kashmir पढ़ेंगे। आपके पास सिलेबस पड़ा होगा तो वहाँ पर आप इसको टिक कर सकते हैं जैसे आप इसको कंप्लीट कर देते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से। तो यहाँ पर आप मुझे बता सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन जो है, what is staple food of Kashmir. ये मैं आप पे छोड़ देता हूँ, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे क्योंकि ये बहुत इजी क्वेश्चन है और एग्ज़ाम में बार बार ये रिपीट हुआ है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप जो हैं ये क्वेश्चन नंबर वन खुद ही दें, what is staple food of Kashmir. Question number two है, the most famous cuisine of Kashmir is. सबसे जो फेमस क्यूजीन यानी कि पकवान है KASHMIR का वो कौन सा है? तो वो है rogan josh, R O G A N J O S H, rogan josh. Okay, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या है, what is the salty tea called taken by Kashmiri people. जो सॉल्टी टी मतलब नमकीन चाय लेते हैं कश्मीरी लोग, वो हम उसको क्या कहते हैं? तो हम उसको क्या कहते हैं कश्मीरी में? हम उसको कहते हैं नून चाय, ठीक है, नून चाय कहते हैं हम कश्मीरी में उसको। तो ये भी आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर, ठीक है। मैंने यहाँ पर ऑप्शंस नहीं दिए हैं बट आपको ये करने हैं note. Jhiri Mela is celebrated in which district? Jhiri Mela जो है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में सेलिब्रेट किया जाता है? झिरी मेला JAMMU डिस्ट्रिक्ट में सेलिब्रेट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर भी हो गया। Which festival is celebrated by the end of Ramzan? तो आप सबको पता ही होगा कि एंड ऑफ रमज़ान में हम कौन सा जो फेस्टिवल है वो सेलिब्रेट करते हैं, तो वो है ईद उल फितर। ईद उल फितर, E I D, Eid, U L F I T R, Eid ul Fitr, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, name the festival which in which people show local handicrafts, जिसमें लोग लो, लोकल हैंडीक्राफ्ट्स बताते हैं, क्यूजिन्स बताते हैं और CULTURE के बारे में, अपने CULTURE के बारे में बताते हैं। तो उस मतलब फेस्टिवल का नाम बताना है आपने।
तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है Gurez festival, G U R E Z, Gurez festival, ठीक है। अच्छा, question number seven, tulip festival is celebrated in Srinagar in the month of, कौन से मंथ में मनाया जाता है ट्यूलिप फेस्टिवल जो कि श्रीनगर में मनाया जाता है, तो कौन से मंथ में मनाया जाता है? ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि कहाँ पे मनाया जाता है, तो श्रीनगर में। इसको हम मार्च या फिर अप्रैल में सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, श्रीनगर में। Okay, question number eight, which festival marks the wedding of celebration of Lord Shiva and goddess Parvati? तो ये क्वेश्चन भी मैं आप पर ही छोड़ता हूँ, मुझे आप इसका आंसर दें, चाहे आप कहीं से भी आंसर निकालें, क्योंकि अगर एक बार आपने ये आंसर दे दिया तो जो लोग कमेंट पढ़ते हैं उनको भी <clears throat> मतलब ये क्वेश्चन याद रहेगा हमेशा के लिए, क्योंकि वो देख, देखने आएँगे, ढूँढने आएँगे इस कमेंट, अ, यू नो क्वेश्चन को। तो इसका आंसर आप मुझे करेंगे और क्वेश्चन नंबर वन जो है इन दोनों के आप करेंगे ताकि आपको ये याद रहें। अब बात करते हैं थोड़ा CULTURE के बारे में JAMMU रीजन का। कुद आपको पता है ये एक रिचुअल डांस है जिसको परफॉर्म करते हैं in the honour of log लोक देवतास, ठीक है। इस डांस स्टाइल को कब ज़्यादातर मनाया जाता है? इसको नाइट्स में मनाया जाता है, ठीक है। तो <clears throat> ये हो गया कुद का, ठीक है। उसके बाद हेरन आता है। ये एक ट्रेडिशनल थिएटर परफॉर्मेंस होती है जो कहाँ पे, जिसमें मतलब टेन टू फिफ्टीन मेंबर्स होते हैं, और ये कब मनाया जाता है? मोस्टली लोहड़ी फेस्टिवल में। कौन सा? हेरन, ठीक है। तो ये जो है ये भी याद रखना है कि हिली रीजन्स में मनाया जाता है। JAMMU के जो हिली रीजन्स है ना वहाँ पर ये ज़्यादातर मनाया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं बाख गावत्री और <clears throat> कारक और मासेद के बारे में। I don't know whether I am pronouncing it right और नॉट, बट जो भी है आपको याद रखना है। ये एक चोरस नैरेटिव सिंगिंग है, ठीक है। ये कोई वो नहीं है कि जिसमें आप म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स लगा लो या कुछ और ऐस, इस तरह का, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। इसको विदाउट एनी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स जो है इसको गाया जाता है बाय टेन सिंगर्स। कितने सिंगर्स? टेन सिंगर्स। आगे हम बात करते हैं थोड़ा गावत्री के बारे में। ये एक सिंगिंग और डांसिंग का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। सिंगिंग और डांसिंग का कॉम्बिनेशन है जिसमें सिंगर्स क्या करते हैं, कुछ टेक्स्ट बोलते हैं और जिसको कौन इनैक्ट करते हैं बाद में, गावत्री डांसर्स। गावत्री डांसर्स जो हैं इसको इनैक्ट करके मतलब इसी के साथ डांस परफॉर्म करते हैं। ओके, उसके बाद आता है हमारा, ये भी हो गया, ये, ये भी हो गया कारक, ठीक है। ये एक टेल बालट सिंगिंग है, आपको इसमें यही याद रखना है कि जो इसको परफॉर्म करते हैं, ये जिस, जो इसको गाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, जोगीज़ कहते हैं, ठीक है। उसके बाद बेंत की बात करते हैं। बेंत क्या होता है, ये भी एक चोरस सिंगिंग ट्रेडिशन है जो कि एक स्पेसिफिक कम्युनिटीज़ में गाते हैं। जो जिन कम्युनिटीज़ को हम क्या कहते हैं, आप लोगों ने सुना भी होगा, गुज्जर एंड बकरवाल। ये लोग सात, पाँच से सात मेंबर्स इसको परफॉर्म करते हैं। यहाँ पर एंड पे आप देख सकते हैं पाँच से सात मेंबर्स जो हैं इस बैंड को जो है परफॉर्म करते हैं। उनको हम क्या कहते हैं, गुज्जर एंड बकरवाल। ये भी याद रखने की बात है। अच्छा, JAMMU रीजन का हो गया कंप्लीट। अब KASHMIR रीजन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या होता है। देखिए, बांड पाथर जो है एक ट्रेडिशनल फोक थिएटर टाइप एक कॉम्बिनेशन होता है जिसमें कुछ प्ले होता है, डांसेस होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या किया जाता है, यहाँ पर दिखाए जाते हैं हमारे ट्रेडिशंस, कुछ इविल्स वगैरह जो डिपिक्ट किए जाते हैं यहाँ पे। और एक सोशल, ये किसी भी जो बहुत सारे सोशल और कल्चरल फंक्शंस जो होते हैं हमारे KASHMIR साइड में, वहाँ पर ये बांड पत्थर मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पर चाकरी है। It is most popular form of Kashmiri folk music. ये जो है मोस्ट पॉपुलर फॉर्म है कश्मीरी का जो फोक म्यूज़िक है उसमें ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट पॉपुलर है। इसका जो है, इसका कनेक्शन किसके साथ है, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। उत्तर प्रदेश में जो माउंटेनियस रीजन्स हैं वहाँ पर जो वो मतलब कुछ चक्रा है उसके साथ रिलेशन है। आपको बस ये याद रखना है कि उसके साथ कुछ रिलेशन है इसके, इसका जो है उसके रिजेम्बलेंस में इसको मनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद सूफियाना म्यूज़िक। सूफियाना म्यूज़िक कहाँ से आया? सूफियाना म्यूज़िक ईरान से आया। कब आया? फिफ्टीन सेंचुरी में। अच्छा, ये जो अब हमारा क्लासिकल म्यूज़िक बन चुका है KASHMIR का, और इसने क्या किया है, बहुत सारे इंडियन रागाज भी ऐड किए हैं, ठीक है, इसमें। अब हाफिज़ नगमा जो है वो भी एक पार्ट है किसका, सूफियाना म्यूज़िक का, हाफिज़ रगमा, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ और यहाँ पर हम बात करते हैं थोड़ा सा <clears throat> जो दूसरे ट्रेडिशंस हैं परफॉर्म किए जाते हैं हमारे JAMMU एंड KASHMIR में, वो कौन से हैं। तो रूफ, <clears throat> ये एक डांस है, ये भी बहुत एंटीक पीस है, मतलब ये भी बहुत अलग टाइप का है। तो ये जो है हमेशा एक बहुत ही ब्यूटीफुल पैथेटिक सॉन्ग मतलब के साथ ये डांस परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। उसके बाद हाफिज़ नगमा, जैसे हमने पीछे पढ़ा, ये एक जो है सूफियाना म्यूज़िक से बिलोंग करता है, जिसको हम सूफियाना कलाम कहते हैं आप, ठीक है। ये जो सूफियाना कलाम है इसके खुद के कुछ रगाज़ हैं जिनको हम क्या कहते हैं, मुकवम, ठीक है, ये याद रखना। इसके जो खुद के कुछ रगाज़ हैं उनको हम क्या कहते हैं, मुकवम। ये जो है इसमें the prominent instrument used in Hafiz Nagma are called, जो इसमें इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है ना उसको सिंपल लैंग्वेज में कहें तो संतूर कहते हैं। क्या कहते हैं, संतूर। एक सेकेंड, ये हाँ, उसको हम संतूर कहते हैं, जो कि हंड्रेड, जिसमें हंड्रेड स्ट्रिंग्स लगी हुई होती हैं और इसको किससे प्ले किया जाता है, स्टिक्स से। यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टिक्स से हम इसको प्ले कर सकते हैं। और जो ये डांस यूज़ होता है इस ट्रेडिशन में उसको हम क्या कहते हैं, हाफिज़ा। जो अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि the dance which is performed in the Hafiz Nagma is called as Hafiza, ठीक है। अब बात करते हैं सॉन्ग्स ऑफ हब्बा खातून। यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा हुआ है ये थोड़ा अजीब सा है, तो आपको ये याद रखना है, इसमें से आपके एक दो क्वेश्चंस बन सकते हैं कि उनकी जो इम्पोर्टेंट लिरिक्स थी वो कौन-कौन सी थी। वो थी एक सी एक्स सी चु कर से चुहा कर से मैं कित, ठीक है। और दूसरा जो सॉन्ग है, पहला कौन सा है, चुहा कर से मैं कित, दूसरा कौन सा है, च कमे C X E K A M I U S O N I सोने म्याने M A I N U. बस ये जो है आपने याद रखने हैं ये दो चीज़ें। बाकी मैं आपको बता रहा हूँ कि हब्बा खातून ने जो है KASHMIR में बहुत ही ज़्यादा फेम पाया हुआ है। एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपको बताना चाहूँगा कि उनकी शादी जो है वो यूसुफ शाह चाक से हुई थी और उससे पहले उनको क्या कहा जाता था, उनका नाम जो था वो जून था, because she was very beautiful. तो उनको क्या कहा जाता था, उनको जून कहा जाता था उससे पहले। बाद में जब उन्होंने यूसुफ शाह चाक के साथ शादी कर ली तो उनका नाम जो है वो हब्बा खातून धीरे धीरे हो गया। तो इनके जो सॉन्ग्स ये दो मैंने आपको बताए, ये अपने याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद जागरना, ये जो है ये एक मैरिज सॉन्ग है जिसमें मतलब कुछ डांस किए जाते हैं, थिएटर टाइप में ये भी है। यही आपको याद रखना है कि ये एक मैरिज डांस है जागरना। सुरमा, सुरमा जो है ये एक डांस है डोगरी में, बहुत फेमस है डोगरी सॉन्ग ये, जो क्या रिवील करता है कि किसी जो मैरिड, न्यूली मैरिड गर्ल का जो हस्बैंड है वो आर्मी में चले जाता है, तो उसके उसमें मतलब ये मनाया जाता है, मतलब सॉन्ग जो है गाया गया है। तो ये आपको याद रखना है, सुरमा सॉन्ग है, ये नाम सुरमा है, ठीक है।
उसके बाद बाखन, ये सॉन्ग भी बहुत ज़्यादा <clears throat> फेमस है फॉर द मास एंटरटेनमेंट हम मतलब हमारे इस रीजन में, ठीक है। अब अब जो पहाड़ी सॉन्ग्स हैं वो क्या करते हैं, मतलब आपको पता है उनसे जो है मतलब कनेक्शन होता है, अगर आपको पता होगा या नहीं पता होगा तो यहाँ के जो सॉन्ग्स हैं उनके साथ अपना अपना जो CULTURE है उनका कनेक्शंस मतलब रहते हैं यहाँ पे। जैसे हमारा कोई कश्मीरी सॉन्ग है तो हम उसके साथ अट्रैक्ट हो जाएँगे। तो ये जो सॉन्ग है बाखन, ये भी एक फ़ेमस सॉन्ग है, आपको एग्ज़ाम में इतना वो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए जो है मैं बता रहा हूँ ये सब, ठीक है। यहाँ पर टेक्स्ट में लिखा हुआ है तो बताना ज़रूरी है। अब यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे सॉन्ग्स जो कि इंडिपेंडेंट ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, मतलब जिनमें कोई इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ नहीं किए जाते हैं। तो यहाँ पर भी एक यही बात है कि यहाँ पर जो बखन है ये भी, इसमें भी कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं यूज़ किया जाता है, बस वर्स में गाते गए गाते गए, तो विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट्स इसे गाया जाता है। उसके बाद गीतरू, गीतरू जो है ये डांस सॉन्ग है डोगरा पहाड़ी रीजन का, कहाँ का, JAMMU का, जो कि which is performed at the occasion of feasts या फेस्टिवल्स में या मैरिजेस में by the rural folk parties of this region. जब कोई भी पार्टी होती है, रूरल रूरल जो पार्टी होती है कहीं पे भी, वहाँ पर इसको मनाया जाता है, ठीक है। गित्रू जो है ये डांस सॉन्ग है, ठीक है। अब थोड़ा सा आर्ट एंड क्राफ्ट पे हम नज़र देते हैं। जो JAMMU KASHMIR के जो दो रीजन्स हैं, JAMMU एंड KASHMIR, इसमें डिफरेंट आर्ट्स और क्राफ्ट्स होते हैं। थोड़ा JAMMU की बात करते हैं। JAMMU में आपको देखो बशोली मिल paintings, कैलसी पेंटिंग एंड फूलकारी आपको मिलेंगी। उसके बाद KASHMIR में carpets, Kashmiri shawls, wood carving, paper mache and उसके बाद चेन स्टिच, उसके बाद चिवल, उसके बाद नमदा वगैरह, ये सब आपको मिलेंगे KASHMIR में। अच्छा, अब कुछ वेल नाउन डिज़ाइनर्स जो कारपेट्स के डिज़ाइनर्स हैं उनकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। हालाँकि उतना ज़्यादा पॉइंट मतलब एग्जामिनेशन पॉइंट से ये इम्पो अरे सॉरी एक second, examination point of view से ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, तो यहाँ पर बात कर लेते हैं फिर भी हम। अब मोहताशन काशन, ये एक वेल नाउन पर्शियन डिज़ाइनर है, इतना आपको याद रखना है। उसके बाद सिर्क तुर्कमैन, ये जो है ये एक यूनिक सिर्क रग्ड हैं जो आफ्टर मतलब कब यूज़ किया जाता है नाम, आफ्टर द ट्राइब जो इसको पहले वीव करते हैं, ठीक है, who first weave it, okay. उसके बाद जो है तीसरा कश्मीरी कुम, ये कश्मीरी कुम पर्शियन है ओरिजिन में, ठीक है। उसके बाद तुर्कमैन प्रिंसेस बुखारा, ये किसके बेस पे ऊपर है? कैंडल स्टैंड होल्डिंग पैटर्न के बेस पे है। उसके बाद कश्मीरी मुगल की बात करते हैं, ये एक bold geometric and floral effect, इसको आप याद रखना है। मैं कहा था एक्चुअली यहाँ पर क्या हुआ अभी मुझे याद नहीं है, यहाँ पर एक्चुअली शोर हो रही थी बाहर तो मैंने वीडियो को थोड़ा सा पॉज किया था। तो जो ये कश्मीरी मुग़ल है ये क्या है, एक बोल्ड जियोमेट्रिक और एक फ्लोरल इफेक्ट है इसमें, ये आपने याद रखना है। उसके बाद कश्मीरी काशन क्या करता है, ये डिपिक्ट करता है ट्री ऑफ लाइफ, ये आपको याद रखना है क्या, कश्मीरी काशन, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आप कश्मीरी जो कुछ डिशेस हैं, फेमस डिशेस हैं, उनकी बात करते हैं। तो कश्मीरी क्यूजिन जो ज़्यादातर नॉन वेजिटेरियन डिशेस हैं, आपको भी पता होगा, जो KASHMIR से होंगे तो उनको तो पूरा नॉलेज होगा। वैसे यहाँ पर एक बीच में <clears throat> बाद में आपको कुछ बताऊंगा, तो पहले यहाँ से मैं आपको बताऊँ, तीन डिफरेंट स्टाइल्स होते हैं KASHMIR में। कश्मीरी पंडित का स्टाइल, कश्मीरी मुस्लिम्स और कश्मीरी राजपूत स्टाइल होता है यहाँ पे। तो कश्मीरी जो ट्रेडिशन है कुकिंग के, मतलब ट्रेडिशनल कुकिंग जो KASHMIR की है वो उसको हम कहते हैं वाजवान। ये आपको याद रखना है। KASHMIR के लोगों को तो पता ही होगा, लेकिन JAMMU वाले जो जो हैं उनको याद रखना है कि उसको हम वाजवान कहते हैं। और ये जो है ये बहुत ही मतलब एक वंडरफुल फ्लेवर वगैरह इसमें बहुत अच्छा होता है, ये बहुत ही हाँ। तो rice is the staple food of KASHMIR and जो लैम्ब, गोट मीट और चिकन जो है वो क्या करते हैं, वो फॉर्म करते हैं बहुत सारी फेमस डिशेस। अच्छा, स्पाइसेस और कॉन्डिमेंट्स जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेल रोल प्ले करते हैं किसमें, कश्मीरी जो फूड वगैरह होते हैं उनमें। Asafoetida, aniseed, dry garlic, cloves और आगे जो ये सब जो हैं यूज़ किए जाते हैं कश्मीरी फूड में। हालांकि इसमें से आपको कुछ ही चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो आपने याद रखनी है। अच्छा, अब बात करते हैं कश्मीरी हिंदूज़। कश्मीरी हिंदूज़ क्या यूज़ करते हैं? फेनुग्रीक। फेनुग्रीक हालांकि इतना डीप में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है इसमें CLASS IV में, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ। जिंजर, एनीसीड जो है वो ये सब यूज़ करते हैं। और मुस्लिम्स क्या यूज़ करते हैं? Kashmiri chillies, cloves and cinnamon वगैरह वगैरह ये सब यूज़ करते हैं। उसके बाद one of the distinct features of Kashmiri cuisine is the generous use of curds वगैरह जब वो यूज़ करते हैं ना, तो उनका जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है कश्मीरी जो फूड में है। तो Some known dishes of Kashmir are yakhni. Yakhni Kashmir के लोगों को पता ही होगा ये सब जो KASHMIR में रहते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मतलब बन जाती है। आ, किस पॉइंट ऑफ व्यू से? खाने के पॉइंट ऑफ व्यू से, because yakhni is really good in taste. उसके बाद आप बता सकते हैं तबकनाथ, ये मुझे भी नहीं पता, बट ये जो तबकनाथ है इसके बारे में मतलब I haven't seen this, but ये भी एक इंपॉर्टेंट है। दम आलू, ये जो है ये क्या होते हैं? Boiled potatoes with heavy amounts of spice इसमें होते हैं। उसके बाद रोगन जोश, मैंने आपको बताया था इससे पहले, रोगन जोश जो है ये एक इंपॉर्टेंट क्यूजिन है KASHMIR का। इसमें क्या होता है उसके बाद, हाँ इसमें क्या होता है, लैम जो है वो किसमें, कुछ स्पाइसेस में इसको आ, काटा जाता है, हैवी स्पाइसेस में, ठीक है। उसके बाद गोश्ताब बनता है वहाँ पे। तो मीट बॉल्स जो हैं, गोश्ताब क्या होता है, बॉल्स की तरह होते हैं, ठीक है, वो बनते हैं। फिर जामुदद तो सिंपली कर्ड हो गया। फिर रिश्ता, रिश्ता जो है यहाँ पे यही मैं आपको सुनाने वाला था कि क्या हुआ था। एक बार रिश्ते पे हमने लड़ा था, एक रिश्ता जो था, me and one of my you know one of my relatives में से ही कोई था, and we are fighting once we were in Srinagar, जब हम श्रीनगर गए थे उस time की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ओके, तो रिश्ता भी एक फेमस है मतलब फूड KASHMIR का। उसके बाद पाउंडर्ड, ये क्या होता है, ये पाउंडर्ड मटन बॉल्स होते हैं जो किस छोटे होते हैं साइज़ में। उसके बाद गोश्ताबा जो कि हैवी स्पाइसेस में काटे जाते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो राइस है वो भी एक पार्टिकुलर पार्ट है हमारे एशियन CULTURE का, ठीक है, तो वो तो ऑब्वियसली होगा ही। उसके बाद जो डिशेस मस्टर्ड ऑयल में बनाई जा, बनाई जाती हैं और वाटर वगैरह तो यूज़ किया जाता है with the solution of, with the addition of red and green chillies, red और ग्रीन चिलीज़ वगैरह इसमें डाली जाती हैं। तो आई होप आपको ये CULTURE के बारे में थोड़ा सा नॉलेज आया होगा अच्छे से। तो अगर मैंने कुछ इसमें कुछ मतलब ऐसा लगता है आपको कुछ चीज़ आपको करेक्ट करनी चाहिए, मतलब जो कि मैंने इसमें कहीं पे थोड़ा सा कुछ गलत बोल दिया हो, तो आप प्लीज़ वो करेक्ट करें एंड सजेस्ट मी कि हाउ, मतलब ये भी बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो डू लाइक द वीडियो। तो thank you so much for watching. This was the last lecture and the first. Thank you so much. I will see you somewhere else.